नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatya News में और आपके साथ में हूं फरहा सिद्दीकी। कोरोना का कहर जिसने देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को झकझोर कर रख दिया। हर कोई परेशान, किसी के सामने जिंदगी बचाने की जद्दोजहद तो किसी के सामने रोटी के लाले। कोई अपनों के पास पहुंचने को बेताब तो कोई अपने परिवार को बचाने के लिए सैकड़ों किलोमीटर पैदल चलने को मजबूर। जी हाँ, कोरोना से निपटने के लिए सरकार ने लॉकडाउन का जो कदम उठाया वो काबिल तारीफ तो ज़रूर है, लेकिन सरकार के इस कदम ने गरीबों की मुश्किलें भी बढ़ाकर रख दी हैं, क्योंकि लॉकडाउन के बाद देश भर में अपने अपने घरों को लौटने के लिए गरीब मजदूर पैदल ही निकल पड़े हैं। करे भी तो क्या करे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह से बंद है, आने जाने का कोई जरिया नहीं। तो ऐसे में इनके सामने एक ही रास्ता बचा कि अगर अपनों तक पहुंचना है तो खुद को मजबूत बनाकर पैदल ही ये सफर तय करना होगा। कहते हैं अगर इरादे मजबूत हो तो मंजिल दूर नहीं होती। कुछ ऐसा ही जज्बा नजर आ रहा है इन लोगों में, जिन्हें अपनों तक पहुंचने की आस में न भूख का एहसास है और न प्यास का। शायद तभी तो ये लोग अपनी राह पर भूखे प्यासे ही आगे बढ़े जा रहे हैं। अगर बात करें देश की राजधानी दिल्ली की, तो यहाँ से उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों में जाने वाले मजदूरों की मानो बाढ़ सी आ गई है। खासतौर से दिल्ली से यूपी के लिए निकलने वाली सड़कों पर सैकड़ों मजदूर हैं। ये मजदूर अपनी जरूरत के सामान सिर पर उठाकर छोटे-छोटे बच्चों और महिलाओं के साथ अपने घर के लिए निकल पड़े हैं। गरीबी की मार से बेजार ये मजदूर हर संकट, हर समस्या की चुनौती का अंदाजा लगाकर शहर से अपने गांव के लिए निकल पड़े हैं। ये शहर कभी उनके आसरे का ठिकाना था, यहाँ से कभी उनका और उनके पूरे परिवार का पेट भरता था, लेकिन कोरोना के कहर ने एक ही झटके में इनकी तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। अब दिल्ली में इनके लिए जिंदगी इतनी मुश्किल है कि इन्हें हर हाल में अपने गांव पहुंचना है। इसीलिए अपनी गृहस्थी सिर पर संभाले इन मजदूरों को ना तो सोशल डिस्टेंसिंग की परवाह है और ना ही कोरोना का डर, क्योंकि इनको जो डर है वो शायद हमें और आपको नहीं होगा। इनको डर है तो इस बात का कि ऐसे हालातों में ये कैसे अपने परिवार का पेट पालेंगे। किस्मत से लड़ने का भी अलग ही मजा है, ये मुझे जीने नहीं देती और मैं हार मानने वाला नहीं। जी हाँ, आजकल राजधानी की तमाम सड़कों पर पैदल चलते हुए पलायन को मजबूर लोगों का दर्द आसानी से देखा जा सकता है। देखा जा सकता है कि कैसे वो अपनी किस्मत से लड़ रहे हैं। तमाम हाईवे पर मजदूरों की भारी भीड़ मौजूद है, जिनके लिए न खाने पीने का बंदोबस्त, न ठहरने का कोई ठिकाना।
दिल्ली से सटे नेशनल हाईवे 24 पर मजदूरों की मानो लंबी लंबी कतारें सी लग गई हैं। छोटे छोटे बच्चों के सर पर बोझ उठाए ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं कि किसी को भी झकझोर कर रख दे। ठेले पर सवार महिलाएं, रिक्शा खींचते मजदूर लगातार चलते ही जा रहे हैं। बस कहीं कोई पानी पिलाने वाला मिल जाता है तो कहीं खाने को कुछ रोटियां नसीब हो जा, हो जाती हैं। और अब ये लोग खुद भी मान चुके हैं कि ये पूरा सफ़र इन्हें ऐसे ही तय करना है। चार पैसे कमाने के लिए घरों से बाहर निकले थे ताकि अपने परिवार का पेट पाल सके, लेकिन अब कमाई का कोई जरिया बचा ही नहीं। तमाम फैक्ट्रियों में ताले लटकने के बाद दिहाड़ी मजदूर बेसहारा हो गए। एक ही सहारा था, वो भी अब इनसे छिन गया और इनकी मायूसी इनके चेहरों पर साफ दिखाई दे रही है। परेशानी वाली बात भी है, रोजाना मजदूरी कर चार पैसे कमाकर गुजारा करने वाले इन गरीब लोगों का कमाई का जरिया ही छिन गया, तो अब ऐसे में ये जिए तो कैसे? ऐसे हालात में ये खुद और अपने परिवार को दो वक्त की रोटी कैसे खिलाएंगे? ऐसे हालातों में बेचारा गरीब जाए तो कहाँ जाए? हालांकि इन बेसहारा बेघर लोगों की मदद के लिए अब ऐसे तमाम हाथ उठ चुके हैं जो उनके खाने पीने का बंदोबस्त कर रहे हैं। कई जगहों पर आसपास के रिहायशी इलाकों के लोग घर से खाना बनाकर इन्हें खिला रहे हैं। गरीबों की मदद के लिए आगे बढ़ने वाले हाथों में आम लोगों से लेकर पुलिस वाले और कई सामाजिक संगठन तक शामिल हैं। वहीं सरकार की तरफ से भी अब ऐसे लोगों के लिए खाने पीने के इंतजाम किए जा रहे हैं। वहीं यूपी सरकार ने भी लोगों को उनके घर तक पहुंचाने का जिम्मा उठा लिया है। यूपी परिवहन विभाग को दिल्ली बॉर्डर से मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाने के लिए बसें चलाने के निर्देश जारी कर दिए गए, जिसके तहत सुबह आठ बजे से हर दो घंटे पर बसें भी चलाई जा रही हैं, जिससे मजदूरों को थोड़ी राहत जरूर मिली है। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री और केंद्र सरकार के मंत्री भी गरीबी की मार झेल रहे इन मजदूरों से बार बार अपील कर रहे हैं कि इनके लिए सभी इंतजाम दिल्ली में ही किए जाएंगे, आप कहीं और न जाएं, जहां हैं वहीं रहें, आपको कोई भी परेशानी होने नहीं दी जाएगी। लेकिन हुक्मरानों के वादे मजदूरों का भरोसा जीत पाने में पूरी तरह नाकाम है। मजदूरों को अब एक ही यकीन है कि अपने गांव में पहुंचकर ही वो सुरक्षित हो सकते हैं। कहते हैं हर इंसान को अपनी मंजिल की तलाश है। मंजिल की जुस्तजू में ही वो अपनी जिंदगी सफर में झोंक देता है। लेकिन कोई मंजिल आखिरी नहीं होती, क्योंकि मंजिलें जहां खत्म होंगी वहां जिंदगी थम सी जाती है और जीवन रुकने का नाम नहीं बल्कि चलने का नाम है। इन लोगों के हौसले और लगन को देखकर यही कहा जा सकता है, जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पे नजर है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। अभी से पांव के छाले न देखो, अभी यारो सफर की इब्तदा है। तो फिलहाल मेरे साथ इतना ही। अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें। हमारे और वीडियो देखने के लिए Jansatya News को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। नमस्कार।